आज हम महादेवी वर्मा जी का जीवन परिचय जानने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा के नाम से भी जाना जाता है। यह प्रश्न आपसे एक अंक में पूछा भी जाता है कि आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है, तो महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा माना जाता है या कहा जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? 26 मार्च 1907 में होली के दिन जो प्रातः 8 बजे इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था इनका जन्म? प्रातः 8 बजे हुआ था, 26 मार्च 1907 में हुआ था और होली के दिन हुआ था। क्लियर है? अब स्थान क्या था? फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ। तो महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म 26 मार्च 1907 को होली के दिन प्रातः 8 बजे फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ। सब परिवार में 200 वर्ष के बाद में बेटी का जन्म हुआ था, तो स्वाभाविक बात है खुशियाँ तो मनाई जाएगी। तो उनके जो बाबा थे बांके बिहारी बहुत ही प्रसन्न हुए और इन्होंने इन्हें देवी का रूप मानते हुए इनका नाम महादेवी वर्मा रखा। क्या हुआ कि परिवार में इनके 200 साल के बाद में बेटी का जन्म हुआ था, तो इनके जो बाबा बांके बिहारी थे इन वो बहुत ही प्रसन्न हुए और हर्ष से इनका नाम इन्हें देवी मानते हुए महादेवी वो नाम इनका रखा। इनकी जो शिक्षा है वह 1912 में उन इंदौर के मिशन स्कूल से आरंभ हुई और 1932 में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से संस्कृत में इन्होंने एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की तथा सितंबर 1987 को 80 वर्ष की अवस्था में इलाहाबाद में इनका देहांत हो गया। इनका जो जन्म था वह 26 मार्च 1907 को हुआ था और मृत्यु इनकी हुई है सितंबर 1987 में, और जब तक इनकी उम्र थी 80 साल की। अब इनकी रचना देख लेते हैं। देखिए रचना क्या है, वैसे तो इन्होंने बहुत सारी रचनाएं की, कुछ मुख्य रचनाएं लिख देख लेते हैं। नीरजा रश्मि निहार, नीरजा रश्मि निहार, अबला और सबला, मेरा परिवार, यामा अतीत के चलचित्र। आप इसको याद इस तरह से रख लीजिएगा कि मान के चलिए कोई नीरजा नाम की लड़की है, वहाँ अपने रेशम से बाल, यानी कि रश्मि बोलिएगा पर रेशम से बाल की ट्रिक बनाइएगा। नीरजा नाम की लड़की है, रेशम से बाल, और क्या कर रही है, उसके बालों को निहार रही है। वैसे आपसे सिर्फ दो रचनाएं पूछता है तो आप कोई सी भी दो रचनाएं लिख सकते हैं, नीरजा, रश्मि, निहार, अबला और सबला, मेरा परिवार। इनकी भाषा की तरफ।
महादेवी वर्मा जी की जो भाषा है वह अत्यंत उत्कृष्ट तथा सशक्त है। कैसी थी इनकी भाषा? अत्यंत उत्कृष्ट और सशक्त। आपने संस्कृत प्रधान शुद्ध साहित्य भाषा को ही अपनाया है। साथ ही उर्दू, फारसी के लोक प्रचलित शब्दों का प्रयोग भी आपने आपकी भाषाओं के अंतर्गत किया है। इसके अलावा मुहावरों का भी प्रयोग इन्होंने जो इनकी रचनाएं की उनमें किया हुआ है। ठीक है, तो महादेवी वर्मा जी की जो भाषा है वह कैसी है? अत्यंत उत्कृष्ट तथा सशक्त है। आपने संस्कृत प्रधान शुद्ध साहित्यिक भाषा को ही अपनाया, साथ ही उर्दू, फारसी लोक प्रचलित शब्दों का प्रयोग भी आपकी भाषा के अंतर्गत यानी कि रचना जो की आपने उसके अंतर्गत मिलता है देखने को, और इसके अलावा मुहावरों का भी प्रयोग भी देखने को मिलता है। अब बात करेंगे इनकी शैली की, तो देखिए महादेवी वर्मा जी क्या थी? एक यथार्थवादी लेखिका थी, यानी जैसा दिखती थी वैसा जिनका स्वभाव भी उसी तरह का था। तो इनकी जो शैली है उसमें निम्नलिखित रूप है: सूत्रात्मक शैली का, चित्रात्मक शैली, भावात्मक शैली और अलंकारिक शैली। महादेवी वर्मा क्या थी? एक यथार्थवादी लेखिका थी। इनकी शैली के निम्नलिखित रूप है: सूत्रात्मक, चित्रात्मक, भावात्मक और अलंकारिक। अब बढ़ते हैं साहित्य में स्थान की ओर। महादेवी वर्मा छायावादी युग साहित्य का क्या है? एक स्तंभ मानी जाती है। इनका साहित्य में एक विशिष्ट स्थान है। आप इतना भी लिखेगा तो भी चलेगा और आप आगे भी लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, अन्यथा कोई लिखने की ज़रूरत यहाँ तक नहीं है। विशिष्ट स्थान तक आप लिख दीजिए। महादेवी वर्मा छायावादी युग साहित्य का क्या है? एक स्तंभ है और इनका साहित्य में एक विशिष्ट स्थान है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से नोट कर लीजिएगा। इसके बाद में यहाँ से अगला स्क्रीनशॉट लीजिएगा और रचनाएं, यहाँ से भाषा और इसके बाद में शैली और अंतिम स्क्रीनशॉट है आपका साहित्य में स्थान। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मोस्ट महत्वपूर्ण आपके लेखक परिचय या कवि परिचय के साथ।